हेलो फ्रेंड्स, आज हम एपीआई की ऐड करेंगे अपने build using build config. Okay, तो मैंने बहुत सारे प्रोजेक्ट में BuildConfig यूज़ किया है और आपको बताया भी है। अभी इसको हम Kotlin multiplatform compose multiplatform में कैसे ऐड करते हैं वो देखते हैं ग्रेडल में, और आपको थोड़ी बहुत यहाँ पे दिक्कत भी आएगी। ओके, तो ऑफिशियली कोई अभी BuildConfig की लाइब्रेरी नहीं है, तो ये हमको लाइब्रेरी यूज़ करनी पड़ेगी। ठीक है, यहाँ पे मैं हमारे जो प्रोजेक्ट के अंदर आपको मिल जाएगी वर्जन, वहीं से ही कॉपी करने वाले हैं पूरा कोड। ठीक है, और उससे पहले हमको जो लाइब्रेरी है ना उसको सिंक नहीं करना है अभी। ठीक है, मैं दिखाऊंगा तभी आपको सिंक करना है, क्योंकि इसमें एक थोड़ी कॉन्फ़िगरेशन में प्रॉब्लम आ रही थी, तो मैं आपको दिखाता हूँ स्टेप। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो प्रोजेक्ट मैंने ओपन कर दिया है। अभी BuildConfig क्यों काम आता है बेसिकली कि हमको जो लोकल प्रॉपर्टी हमारी होती है उसके अंदर हमको कुछ एपीआई की को हाइड रखना है अपने रिपोजिटरी में GitHub के, तो इसलिए हमको BuildConfig हम यूज़ करते हैं वहाँ पे की वेरिएबल को एक्सेस करना हो लोकल प्रॉपर्टी में से या फिर अपनी ग्रेडल प्रॉपर्टी में से, तो उसको हम एक्सेस करते हैं यूजिंग BuildConfig. ओके, अपने ऐप के अंदर यहाँ पे देखिए जो हमारी लोकल प्रॉपर्टी आती है ना वो बेसिकली इग्नोर फाइल में आती है, GitHub पे आपको अवेलेबल नहीं होती है यहाँ पे। ओके, तो आपको ये लोकली होती है, इसलिए कोई और एक्सेस नहीं कर पाएगा अपनी एपीआई की को। बट आपको जब भी एपीआई की मीन्स की एपीके क्रिएट करोगे ना उसमें तो दिख दिखी जाती है, तो ये थोड़ा सिक्योरिटी लेवल कम है, बट अभी के लिए चलेगा। ठीक है, कोई प्रॉब्लम इश्यू नहीं है। ठीक है, उसके लिए आपको आर एस ए यूज़ करना पड़ेगा, जैसे क्रिप्टोग्राफी लाइब्रेरी यूज़ करनी पड़ेगी आपको। ओके, और हाँ, और कुछ नहीं, अभी के लिए हम इसमें लोकल प्रॉपर्टी ऐड करते हैं। आपको सिक्योर थोड़ा बहुत रखना है ना, तो अभी Kotlin multiplatform के लिए एनडीके मैंने देखा नहीं है एनडीके के बारे में कि कैसे इंटीग्रेट करना है, बट आपको एपीआई की के बारे में जानना हो ना तो मैंने ऑलरेडी प्लेलिस्ट बनाई है, कहाँ गई ये वाली secure API key and any string, ये वाले प्लेलिस्ट देख लेना, मैं ऊपर आई बटन पे दे दूंगा। ठीक है, इसमें मैंने डिटेल में एक्सप्लेन किया हुआ है। और एक इसमें Kotlin multiplatform के लिए लाइब्रेरी नहीं ऐड की है, ये बेसिकली हमारे एंड्रॉइड स्टूडियो जो Kotlin project है ना उसके लिए मैंने बनाया था। ठीक है, तो कोई बात नहीं, वो सिक्योरिटी वाला हम आगे देखेंगे कि कैसे करना है वो सब। ठीक है, कोई ऐसा टॉपिक मुझे मिला, लाइब्रेरी मिली तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। ठीक है, तो आज का जो हमारा टॉपिक है एपीआई की को ऐड करना है वो देखते हैं। तो आपको सबसे पहले हमारा प्रोजेक्ट है ना यूआरएल पे आना है, उसके बाद आपको ग्रेडल के अंदर उसके बाद ये लिब वर्जन वाली फाइल के अंदर जो सबसे लास्ट सेकेंड है ना ये BuildConfig, इसको ऐड करना है, ठीक है। इसको कॉपी करना और अपने प्रोजेक्ट के अंदर ओपन करना और इसके बाद ये लिब वर्जन है ना उसके अंदर लास्ट में ऐड करना, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ये जो वेरिएबल है ना उसको भी ऐड करना होगा, तो वो वेरिएबल इधर ढूंढ लेना, ये ये रहा, ठीक है। अभी सिंक नहीं करना है आपको, ठीक है, मैं दिखाऊंगा तभी आपको सिंक करना है, ठीक है। अभी सिंक पे क्लिक मत करना। उसके बाद आपको बिल्ड ग्रेडल केटीएक्स वाले फाइल में आना है जिसमें हमारी सारी डिपेंडेंसी होगी, ओके। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इसमें भी वैसा ही करना है, compose ऐप के अंदर build dot Gradle dot K T X, उसके अंदर आपको ये अलाइंस ऐड करना है, ये वाला BuildConfig का, ओके। इसको एंटर पर देना। उसके बाद आपको एक और स्टेप परफॉर्म करना है, ये वाला, ये वाली लाइन को इंपोर्ट कर देना, ठीक है, ओके। इसको कॉपी करके यहाँ पे ऐड कर देना, ओके। उसके बाद आपको है ना ये भी ऐड कर देना, ठीक है, ये जावा डॉट यूटिल और हाँ और कुछ नहीं, और सिंक एक और लास्ट है बाकी है, हाँ, और ये ऐड करना है वन BuildConfig का पूरा ब्लॉक है, तो इसको एक ऐड करना होगा अपने एंड्रॉइड स्टूडियो में, तो सबसे लास्ट में ऐड कर देना, ठीक है। इसमें चेंजेस करना है थोड़ा बहुत, मैं दिखाता हूँ। इसमें आपको अभी सिंक नहीं करना है, ठीक है। उससे पहले आपको जो पैकेज नेम है ना वो इधर से कॉपी करके इधर चेंज करना है, ठीक है। इधर कॉपी और इधर जाके पेस्ट कर देना, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो लोकल प्रॉपर्टी है वही रहना है, इसमें इसके अंदर से ही हमारा एपीआई की ऐड होगा। तो हमारा की का नाम है एपीआई की, वो वही यहाँ पे हमने लिखा है, और जो भी हमारी की है ना वो यहाँ पे ऐड करनी है। आपको स्ट्रिंग में नहीं ऐड करनी है, मीन्स कि आपको कोट नहीं लगाना है, ऐसा कोट नहीं लगाना है, सिंपली आपको वहाँ पे ऐड करनी है, ठीक है। स्ट्रिंग लगाएंगे ना तो आपको ऐसे आउटपुट मिलेगा, ऐसे दो स्ट्रिंग आ जाएगी, ठीक है। तो आपको कुछ नहीं ऐड करना है, सिंपली यहाँ पे एपीआई की अपनी ऐड करनी है। मैंने दिखा स्टार्टिंग के वीडियो में दिखाया था कि कैसे एपीआई की को गेट करना है न्यू न्यूज़ ओ आर जी पे वेबसाइट पे से, ठीक है। तो वो यहाँ पे ऐड कर देना। उसके बाद आपको यहाँ पे ये पैकेज नेम ही चेंज करना है और कुछ चेंज नहीं करना है। उसके बाद आपको सिंक पे क्लिक करना है, ठीक है। तो सिंक सिंक पे क्लिक करना, तो ये सिंक हो जाएगा। यहाँ पे कुछ भी इंपोर्ट करने को बोले तो वो इंपोर्ट मत करना, ये ऑलरेडी इंपोर्ट यहाँ पे मिल ही जाएगा अपने को, ठीक है। तो वो ध्यान रखना, ठीक है।
ओके, तो हमारा सिंक हो चुका है। तो आपको कुछ एरर आए ग्रेडल रनिंग में तो आपको है ना ये एंड्रॉयड टारगेट को है ना कमेंट कर देना, ठीक है। उसके बाद आपको सिंक पे फिर से क्लिक करना, ठीक है। तो सिंक प्रॉपरली हो जाए। यहाँ पे देख, देखिए कि ये आ चुका, आ चुका है और ये भी आ चुका है। ओके, तो आपका प्रोजेक्ट मीन्स की कनेक्ट हो चुका है उसके साथ, ओके, लाइब्रेरी के साथ। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पे एंड्रॉयड टारगेट लिख देना। पता नहीं क्यों कि ये कोड में ऐसा क्यों प्रॉब्लम दिखा रहा है, मेरे तीन चार प्रोजेक्ट में ऐसा कोई प्रॉब्लम इसमें आया नहीं, इसमें ही प्रोजेक्ट में ये प्रॉब्लम आया था। तो मैंने देखा कि इसमें क्या प्रॉब्लम है, तो यहाँ पे एंड्रॉयड टारगेट खाली कर देना, ये जो कोड था ना इसको हाइड कर देना, ठीक है। प्रॉब्लम आए तभी करना, वरना मत करना, ठीक है। ओके, तो ये मुझे बताना था। उस दिन भी मुझे प्रॉब्लम आया था तो मैंने सोचा कि वीडियो को थोड़ा स्किप करके थोड़ा आगे कर देता हूँ, तो फिर आपको मैनेज में आएगा, ठीक है। तो ये हमारा कनेक्ट हो चुका है, इसका सॉल्यूशन मैंने कर दिया है, ठीक है। तो उसको देख लेना, ठीक है, आपका प्रोजेक्ट वर्क ही करेगा, ठीक है। अभी इसको चेक टेस्ट करना है तो उसके लिए आपको है ना यहाँ पे मैं अभी के लिए यहाँ पे एक कांस्टेंट वेरिएबल बनाता हूँ, एपीआई की। ओके, अभी बिल्ड यहाँ पे देखिए ये आ चुका है यहाँ पे। ओके, BuildConfig ये रहा। ओके, उसके बाद डॉट लिखना और यहाँ पे देखिए एपीआई की हमारी आ चुकी है। ओके, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे देखिए योर एपीआई की मिल जाएगी। ओके, तो ये सारे प्रॉब्लम थोड़े बहुत आएंगे तो आपको इसको हैंडल करना होगा, ठीक है। हम इसको यहाँ से एक्सेस नहीं करने वाले, डायरेक्ट एक्सेस करेंगे, बट अभी के लिए दिखाने के लिए मैं इधर किया है, ठीक है। तो आपको कहीं भी, भी यूज़ करना हो तो ये BuildConfig dot A P I की, अभी ये की मीन्स की इनपुट ना मिले ना तो एक बार फिर से यहाँ पे बिल्ड प्रोजेक्ट कर देना तो ये बिल्ड हो जाएगा। उसके बाद हमारी की यहाँ पे एक्सेस हो जाएगी। ओके, जो भी की का नाम हमने यहाँ पे लिखा है ना वही लिखना है। यहाँ पे देखिए ये रहा एपीआई की। ओके, ये जो है ना वो लोकल प्रॉपर्टी से में से वेरिएबल का नाम है, और ये जो वेरिएबल है ये वाला, ये नेम जो वो हमारे पैकेज के अंदर को एक्सेस करने के लिए कि इसका क्या नाम रखे, तो वो, वो ये दोनों वेरिएबल अलग-अलग है। ओके, तो आपको जो, जो भी रखना है, तो अभी दूसरा कोई वेरिएबल लेना है तो इसको डुप्लीकेट करके बुलियन लेना है या फिर स्ट्रिंग में लेना है। मैं प्रीफर करता हूँ स्ट्रिंग में लो, उससे फिर उसको बुलियन में कन्वर्ट कर दो तो वो अच्छा रहता है, ठीक है। तो आपकी इच्छा। ओके, तो ओके, तो बस आज के लिए छोटा सा ही टॉपिक था। मैं कल ही सोच रहा था कि इसको ktor वाले साथ ज्वाइन कर दूं, बट मैं भूल गया था कि हमारा बिल्ड, BuildConfig टॉपिक बाकी है, बाकी है, नहीं तो कल ही वीडियो आ जाता, बट कोई बात नहीं, ठीक है। अभी नेक्स्ट वीडियो से हम ktor को इंटीग्रेट करेंगे, ठीक है। उसके बाद रूम डेटाबेस, फिर उसके बाद, अ, डेटा स्टोर, और, अ, फिर हमारा ऐप कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो ओके, तो आज के लिए इतना ही। सीखते रहिए, सिखाते रहिए, आओ।